आज को टॉपिक है वो है section 12 के बारे में जैसे कि हम factory act के बारे में भी बात करें तो section 11 के बारे में हमने कल बात की थी आज हम section 12 के बारे में बात करेंगे तो section 12 जो है वो क्या बताता है ठीक है तो section 12 के अंदर बताया गहा है disposal of waste and effluence ठीक है तो जितना भी disposal रहता है जितना भी industry से निकला हुआ waste रहता है वो क्या करा जाते है ट्रीट किया जाता है ठीक है उसे इस तरीके से effectively arrangements किये जाते है जिससे कि जो factory में जो भी जितना भी waste है व वेस्ट जो है वो हम बापस से reuse में ले सके है तो किस तरीके से disposal of wastes और effluence किया जाता है उसके बारे में section 12 में बताया गया है जिससे कि यह जो सारा waste material है वो factory से इधर बाहर मतलब बाहर drain नहीं किया जाए या बाहर फेका नहीं जाए बाहर throw नहीं किया जाए कोई pollution बनने के chances ना हो जैसे कि कोई water pollution ना हो जाए land pollution ना हो जाए ठीक है soil pollution ना हो जाए इस तरीके के pollution से बचने के लिए यह section निकाला गया है ठीक है तो 11 में जैसी की cleaning ना इस पर ध्यान दिया गया था वैसी इस बाले में section 12 में disposal of wastes पर विध्यान दिया है चीक है तो इस तरीके से काफी सारे sections बताये गए हैं काफी सारे sections को divide किया गया है सब sections के अंदर factory से related ही materials के बारे में बताया गया है कि आप कैसे industrial hygiene रख सकते हैं तो next section 13 की हम बात करेंगे तो section 13 के अंदर बतायागा है ventilation and temperature अब जैसा कि आप सब जानते हैं इतनी सारे employees वहां काम कर रहे हैं तो occupational health के उपर भी हमें ध्यान देना होगा और माल लेजिए अब factory है manufacturing चल रहा है obviously heat होगी temperature भी हाई होगे काफी जगाओं पर जहां manufacturing चल रही है जहां boilers लगाए गए हैं जहां सारी machines fit की गई है ना जिस भी चीज़ का manufacturing हो रही है वो सारी चीज़े तो वहां क्या temperature हमें maintain करना होगा तो temperature कैसे maintain हो तो उसके लिए proper ventilation system होना चाहिए properly जिससे की ventilation ठीक से हो सके और temperature जो है वहां का ज्यादा high ना हो सके जिससे की जो वहां workers काम कर रहे हैं उनको work करने में problem आए क्योंकि हमारा काम है safety का काम है कि occupational health पर भी उन्हें ध्यान देना है तो अगर वह लोग यह ventilation और temperature पर ध्यान नहीं देते हैं तो इस तरीकी की problems उन्हें सामने आ सकते हैं तो इसमें यही बताया गया है क्या ventilation करने के लिए क्या करें तो देखिए आपको ventilation के लिए आप exhaust fans का use कर सकते हैं ठीक है exhaust fans जो की automatically जो चलते हैं ठीक है आप वहां पर ventilation के लिए ventilators बनवा सकते हैं तो यहां temperature से यह work room जहां भी चल रहा है उसका temperature आप कैसे maintain रख सकते हैं उसके बारे में पूरी बात की गई है ठीक है अब आप मान लीजिए कि कहीं का temperature जो है वह काफी हाई हो रहा है और वहां employees work कर रहे हैं तो नॉर्मल सी बात है कि उनको इस तरीकी की चीज़े सामने आएंगी जो कि गर्मी होने के कारण उस जगा पर heat होने के करण उनको वह बिमारी हो रही है ठीक है या वो ठीक से काम नहीं कर पा रहे हैं ठीक है या फिर बाडी में उनकी वीकने सारी है या चक्कर खाके गिर जा है ठीक है तो ventilation system जो है वह बहुती properly maintain होना चाहिए जिससे की temperature पर work room temperature पर ध्यान दिया जा सके health पर ध्यान दिया जा सके क्योंकि health अच्छी होगी तभी हमारी productivity वहां से बढ़ पाएगी ठीक है तो walls और roofs और जो भी materials हैं वह किस तरीके से design किये गए है temperature कैसे आप बढ़ने से रोक सकते हैं हम low temperature कैसे रख सकते हैं हम क्या के वहां arrangements कर सकते हैं कितने तरीकी के exhaust वहां use कर सकते हैं कैसी windows दे रखी हैं कि तरीका । कि अच्छी के doors हैं ग्रiki अफंपशर को करें ये शीन दॉछ फ्याज से उन्हारा उप्षेंट के पूर्ण सब्सक्राइब pastभ बाएंड दर के सब्सक्राइब सेफ क्ला और सब्सक्राइं दमस्थे को काम है उनोटी कसे भी और ये सब्सक्राइब caas काम हो रहा है उस व्कप्लेश के सारी सेफटी मैन्टेन की जाया और बहर के सेफटी नहीं देखी जाये तो एसा नहीं होता है आपको हर जगे का सेफटी मैन्टेन करके रखना है ओन साइड भी और ऑफ साइड भी ठीक यह हैं तो हमारे अभी तीन सेक्षटन तो हम पड़ जगे का safety maintain करके रखना है on-site भी और off-site भी ठीक है तो हमारी अभी तीन sections हम पढ़ चुके हैं 11 में हमने cleanliness के बारे में पढ़ा 12 में हमने पढ़ा waste disposal waste के बारे में 13 में हमने ventilation temperature के बारे में पढ़ा जिसमें कि हमें temperatures को maintain रखना है जिसे कि occupational health पर कोई effect ना पड़े और production भी ठीक से हो productivity भी भड़ सके और quality भी अच्छी हो क्योंकि safety के साथ हमारे तीन चीज़ों पर भी ध्यान रहता है quality, productivity और occupational health ठीक है तो यह सारी चीज़े तभी अच्छी हो पाएंगी जब हम यह सारी चीज़े फॉलो करते हैं हमरे जो sections के अंदर बताया गया है कि waste जो है उसे कैसे dispose करना है ventilation system कैसे रखना है हम कैसे अपने industry की hygiene रख सकते हैं यह सारी चीज़े भी sections में बताई गई है तो ऐसे जो चीज़े हैं यही occupational health को maintain करने में ताकि जो जितने भी employees है workers हैं उनको कोई issues ना हो health से related तो अगर उनको कोई problem नहीं होगी तो obviously कोई काम रुकेगा नहीं काम नहीं रुकेगा तो productivity भी अच्छी होगी है ना तो यह जो है section 12 और 13 के बारे में आज हमने बात की next sections के बारे में भी मैं आपको बताऊंगी तो आज का यही topic था section 13 और 12 के बारे में so thank you